जीसा कि सुधरलें ने बताया थै कि सुधरलें होच्ग में क्लिपिंग कॉन्वाओं पमियां क्लिपिंग अल्यकुस जब गायां कि ले सारी कॉन्वाओं पमियां के लिए होता है लेकिन कि चोलत मुचकुछ इंवां के से हुआं और सकते Ama क्लिपिंग के लिए suitable नहीं है इसको समझने के लिए यहां पर लिख्या आपको दो फिगर दिख रहे हैं एक फिगर आपका फिगर आपका फिगर बी है ठीक है इस फिगर एक फिगर बी में convert कर रहा है इसका मतलब यह है कि हम सुधर लैंड होर्जिमेंग के तुमख को कुट कर रहा है एक दूसरे ओलिगान में थिक है ₹प आगर इस फोलिगान को कि टिफ करूं तो आप यहां दियान से तो आफ्टर क्लिपिंग विंडो के अगेंस्ट हम इस पॉलिगॉन को इस फिल्ड एरिया पॉलिगॉन को जब क्लिप करेंगे तो आफ्टर क्लिपिंग आफ्टर क्लिपिंग हमें एक नया पॉलिगॉन मिलेगा जो कुछ इस तरह से हैं लाइक दिस ठीक है अगर ध्यान से देखिए आफ्टर क्लिपिंग हमारे पास जो पॉलिगॉन मिला इस वन इस पॉलिगॉन में देखा जया तो तरह है आप एप बिस्कलिह दो पॉलिगॉन है अब ध्यान से देखिए पॉलिगॉन यह है और एक पॉलिगॉन आपको यह दिखा रहा हूँ więे दीका दो पॉलिगॉन है लेकिन इन दोनों पॉलिगॉन को देखिए एडिश्चनल लाइन के थ्रों कि है एक इडिशनाल लाइन के तर किज़को हमने इन दो ज का न मैं कि जबहुआ है तो जब भी हम किसी concave polygon को clip करते हैं किसी algorithm के थूप तो वो polygon हमेशा दो isolated polygon होना चाहिए एक single polygon नहीं होना चाहिए व्यसकर कि आपको यहां notes में दिख रहा है देखिए यहां इस figure में यहां देखिए इस figure में जो polygon लिया गया है इस वाल एक्जाम्पल की अगर बात करें जो green area मैंने बनाया है और इस वाल एक्जाम्पल की बात करें जो मैंने purple area बनाया है ठीक है जो यह वाला area आई है Southern Land Hodgeman को follow कर रहा है और same polygon यह वाला जो algorithm में यहां पे follow हो रहा है Willer Atherton polygon clipping algorithm है और same polygon ठीक है difference zone algorithm में क्या है देखिए difference zone algorithm में क्या है जब हम इस algorithm को Southern Land Hodgeman के थुरूप कर रहा है तो जब हम clip करेंगे after clipping हमारे पास देखिए इक पोलिगोन यह बनेगा red line रह लाई लाँ एक पोलिगोन यह बनेगा और एक पोलिगोन हमारे पास यह बनेगा क्या कर रहा है। आप्टे क्लिपिंग दो अलग अलग पॉलिगॉन मिल रहे हैं। इन दुनों पॉलिगॉन को एक अडिशनल लाइन के त्रू हे थे रहे है। देखिए एक अडिशनल राइन के तुरू का कि इसने connect कर दिया। लेकिन वाइलर क्या कर रहा है यहां पर दो separate polygon बना रहा है यह दोनों polygon एक दूसरे से बिल्कुल isolated है एक दूसरे से connected नहीं है यही difference है सुधर लेंड और वाइलर में है सभी लोग माई गाउन करिये हैं हो गया है सभी को यह क्लियर हो रहा है कि यह से हमने दो पॉलिगांड में आपके सामें रखी एक सुधर लेंड है एक वाइलर अल्गोर्टम है ठीक है है इन दोनों के थे हम किसी polygone को clip करते हैं हमने पढ़ा आए कि सुधर लायन होच्ज में के थूध। हम वह क्लिग करते है । ए जैपकर व्मी करो सुधर लाइन होचमान से वे खांजे ह्वोय करतidents कूं करते बाहों vive अवास सम तक पहुच रही यह नहीं पहुच रही है? Convex Convex को clip करते है ठीक है लेकिन अगर सुधरलैंड के थूँ अगर हम Concave Polygon को clip करें तो कुछ Concave Polygon हैसे होंगे जिस पर Algorithm fit नहीं होगा इसे लिए हम Concave Polygon के लिए एक Algebra पढ़ेंगे जिसको हम जो जो एक्जामपल दिया हुआ है यह जो फिगर है यह फिगर का इंटर्नल एंगल यह है ठीक है और यह इंटर्नल एंगल अभी क्लिप करूंगा थे इसी प्रॉब्लम को करने के लिया वैलर यॉपरिदम किया करता है इन दोनों प्लिगॉण को इस दूसरे से बिल्कुल आइसोलेट रखता है ठीके यहां तक सब को क्लियर है कि सुधर लेंड वाइलर में डिफरेंस के है अगर मैं किसी कॉन्वेक्ट कॉन्केब पॉलिगॉन को दोनों एलगोर्थम से एक क्लिप करता हूं तो यहां तक क्लियर है बेटा क्लियर हो तुम आगे बड़ू यस से मेरी आवाज आपकी आवाज नहीं आरही में मुस्तव सब को क्लियर है बेटा यस से जब मैं आप से कुछ पूछू न आपको लगे कि हां सब कुछ पूछ रहा है आप लोग माइक आउन करके रिप्लाइ कर दिया करें फिर माइक आउफ कर दिया करें तो मैं आगे बड़ू यस सेर्ड तो थर्ड डिफिनेशन की तरफ चलते हैं कि debris की रिविए रहा है कि Saysderland Horgevane polygon clipping algorithm Clips विस स्थव पव्लिगन Convex polygon अर ये Convex polygon को ही correctly clip करताहै Convex polygon चरती ये Convex polygon को clip करताहै बट इन रहे है क्य से Concave polygon klip like polygon may be displayed with extra minus line as so in figure जैसे कि आज फिगर में आपको दिखाए गया है extra minus line इसमें आपको figure में आएक extra line आपको दिखाए गया है जो red line में द्राओ कराओ ठीक है तो कहे रहा है extra minus line for concave polygon in suzerland hodgman polygon clipping algorithm can be solved by separating concave polygon in two or more convex polygon यानि जब भी आप किसी concave polygon sorry convex polygon को clip करते है तो after clipping भी आपको एक single polygon मिलता है आपको एक single polygon मिलता है बास समझी मेरी ज्यान से आपको दो तरह की polygon है convex polygon है concave polygon है जब आप convex polygon को किसी भी polygon clipping algorithm से clip करेंगे तो after clipping आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक ही polygon मिलेगा output में किसी convex polygon को अगर हम clip करते हैं तो output में हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक polygon मिलेगा लेकिन जब हम concave polygon को clip करते हैं तो according to the rule जब किसी concave polygon को clip करेंगे तो हमारे पास हमेशा two or more convex polygon होगे जब हम किसी एक concave polygon को clip करेंगे separating concave polygon into two or more convex polygon जब भी हम किसी एक concave polygon को clip करेंगे algorithm के थूँ तो हमारे पास output में दो या दो से ज़्यादा convex polygon मिलेंगे as output and processing each convex polygon separately और अंक convex polygon को अलग-अलग polygon की तरह treat करेंगे ज़्यादा कि आपको difference दिखाए गया है फिरके सुदर लाइन होजमेन polygon clipping works fine with convex polygon सुदर लाइन होजमेन clipping ज़ो है हर तरह की convex polygon perfectly fit बैठता है but can have problem with some convex concave polygon लेकिन ऐसा नहीं कि सारे concave polygon पर फिट नहीं बैठेगा कि वाल कुछ concave polygon पर फिट नहीं बैठेगा इसी लिए कि हम एक अलग से algorithm design कर रहा है जिसका वाइलर अथरटन polygon clipping algorithm बोल ला है जो हर तरह के concave polygon पर fit बैठेगा so in some cases extra ominous lines along the clipping boundary may be generated as a part of the output polygon ये जनरेट होता है सुधर लाइन के केसमे ठीक है one way to solve this problem would be to add a post processing step in which we check the output vertex list for multiple vertex point any clip boundary and correctly joined pairs of vertexes a better approach is to use a more general clipping algorithm such as viler atherton polygon clipper basically देखिए इस algorithm में क्या कह रहा है और हमें करना क्या है basically करना हम ही ये है आप यहाँ इस figure को दरहा दाहान चा देखिए इस figure में देखिए हमारे पास एक polygon दिया हुआ है इस figure में हमारे पास polygon दिया हुआ है polygon के vertex V1, V2 V3 V4 V5 V6 V1 इस तरह से इन 6 vertex को मिला के closed figure बना रहा हुँ closed figure उससे polygon रहा है लेकिन 6 vertex को मिला के closed figure बन रहा है रहा polygon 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 तो कि rectangular window C1 C2 C3 C4 C1 C2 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 इस movement में I3 अगें C2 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 C7 C2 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 कर रहा है यह movement depend करता है कि आप clockwise movement कर रहा है या anticlockwise movement कर रहा है the basic idea in this algorithm is that instead of always proceeding around the polygon age हर बार हम क्या करते थे, polygon age पर move करते थे इसके पहले वाले algorithm हम थोड़ा आगर याद करिये हम input list में क्या करते थे, हम polygon age का set बनाते थे और उस age पर move करके हम क्या करते थे vertex की list बनाते थे, यानि हर बार हम क्या करते थे, सिप polygon age को consider करते थे clipping window की age को consider नहीं करते थे, लेकिन याद क्या करना है थड़ा उलिटा करना है, instead of always proceeding around the polygon age as vertexes are processed we sometime want to follow the windows boundary, यानि हमें polygon cage के साथ ही साथ उस clipping window cage को भी consider करना है, तो क्या होगा, which path we follow depends on the polygon processing direction कौन सा पाथ हम follow कर रहा है, depends करता है कि हम उस polygon पे clockwise move कर रहा है या anti-clockwise move कर रहा है and whether the pair of polygon vertex is correctly being processed represented and outside to inside होगा या inside to outside pair होगा, तो इसके लिए अगर सपोज करिए मैं clockwise movement कर रहा हूं यानि for clockwise processing of polygon vertex, we use the following rules, यहां पे दो rules है, first rule है for an outside to inside pair of vertices, follow the polygon boundary and for an inside to outside pair of vertices, follow the window boundary यानि जब हम polygon पे move कर रहा है और हमार वो movement अगर clockwise है, और उस movement में अगर हम outside to inside जा रहा है तो हम polygon boundary को follow करेंगे, यानि polygon की edge पे चलते रहेंगे, जैसे ही हम यह लगेगा कि हम inside to outside move कर रहा है, हम क्या करेंगे, polygon edge को छोड़के window की boundary पे move करने लगेंगे जैसा कि मैं आपको बड़ा explain करता हूं, जैसे suppose करिए, यह हमारा polygon है, ठीक है यह हमारा polygon है, ठीक है, और यह हमारा clipping window है, यानि clipping window के edges हो गए ठीक है, अब अगर मैं move करूँ clockwise direction, clockwise direction मतलब बता है, इस direction मैं move करूँगा सबसे पहले कहां start करूँगा V1 से, ठीक है, अगर हम manually कोशिश करें, तो हमारी clipping window case तो यह ही है अगर मैं इस edge से cut करूँगा तो यह इतना portion तो अपने आप कट हो के निकल जाएगा, यह इतना क्या होगा, यह खतम हो जाएगा, बचेगा क्या हमारे पास, बचेगा सिर्फ और सिर्फ, this one and this one, यह इतना मचेगा, ठीक है, तो यह कैसे हम calculate करेंगे कि हमें क्या मिलेगा output में, हम clockwise move कर रहे हैं और polygon के edge पे clockwise direction मूब करेंगे, तो V1 से clockwise जाने के लिए हम V1 से V2 पर जाएगे, ठीक है, फिर V2 से V3 पर जाएगे, तो देखें, जैसे मैं V1 से V2 पर जब चल, V1 से V2 तक गया, तो क्या मैं in to out गया हूँ, या out to in गया हूँ, जैसे मैं V1 से V3 के तरफ जाते समय, क्या मैं out to in हूँ, या in to out हूँ, out to in के case में हमें क्या करना है, कह रहा है, for an outside to inside pair, जो मैं line select करना हूँ, बस वही पढ़ो, out to inside pair of vertexes, follow the polygon boundary, यानि जब हम V2 से V3 की तरफ गया, तो हमने outside to inside movement किया, तो हम क्या करेंगे, हम सिफ polygon के edge पे ही अभी भी move करते रहेंगे, तो हमने क्या किया, V3 पे गया, V3 से V4 पे गया, V4 से, जैसी V4 से V5 की तरफ जा रहे थे, तो हमने देखा कि हम inside to outside हो रहे हैं, तो inside to outside ही केस में क्या होगा, inside to outside pair के लिए, follow the window boundary in clockwise direction, तो clockwise direction, अब हम V4 से V5 जब जाएंगे, तो देखें, हम in to out जा रहे हैं, जैसी हम देखेंगे in to out जा रहे हैं, जो intersection point होगा हमारा i2, यही से हम क्या करेंगे, follow करेंगे किसको, window boundary को, अब polygon boundary को छोड़ देंगे, window boundary को follow करेंगे clockwise direction में, तो हमारा movement कि इधर हो जाएगा, इधर की हो जाएगा, यानि, अगर थोड़ा मैं और अच्छे सबता हम आपको, जब मैं V2 से V3 की तरफ जा रहा था, तो इस पॉइंट पे इंटर्सेक्ट किया, देखिए, red point जो मैंने बनाया, red point दिख रहा है सबको, सब लोग माई कॉन कर लोग, माई कॉन कर लोग, थोड़ा मुझे आप से communicate करने की जूरत है, आइवनऽी पॉइंट पे इंटर्सेक्ट करएं आउट टू इम जा को, जो इस तो यह हम आप से को, गया वरा तो, जो जा सकते हैं, जो ईधर सकते हैं तो इधर सकते हैं, इस तर यह को वाग चे की मतलब हम в 2 क की तरफ ही मूफ करेंगे. तो जब V2 से वितिक तरफ जा रहे होंगे, हम एक पॉइंट मिलेगा यहाँ पर रेट को पॉइंट जो आपको दिख रहा है आइवन, पर अगर हम इस डारेक्शन में भी जाएं, तो भी हमारा मुवमेंट क्लाकवाइज होगा, और इस डारेक्शन में भी जाएं, तो भी हमा है कि जब आप out to in हो रहे होंगे, तो आप पॉलिगॉन एजको फालो करेंगे, जब आप out to inside पेर आप वर्टेक्शल, उसके हम क्या फालो करेंगे, follow the polygon boundary, थीक है, तो अगर मैं इस आईवन पॉइंट पर पहुचा हूँ, अब मैं दूजहां में पढ़ गया कि मैं इधर ज लिए आइनसाइब हूँ तो इसकेस में में विए पोलिगॉन केंट को फॉलो करेंगे very good पोलिगान केज को फालो करें तो लब ने फालो करना शुरू कर दिया आइवन से वी त्री गए वी त्री से वी फोर गए वी फोर से जैसी अम आइटू पाइंट पर पॉंचे तो देखिए हमें एक और इंतर्सक्शन पॉंच पिला इटू जैसी हमने देखा कि हमारा movement into out हो रहा है हमारा movement inside to outside हो रहा है तो हम क्या follow करेंगे follow the window boundary in clockwise direction clockwise direction में यह वाला रास्ता नहीं पकडेंगे यह जो में रचार रहा हूं यह रास्ता नहीं पकडेंगे इसको छोड़ देंगे अब हम क्या करेंगे यह वाला रास्ता पकड़ लेंगे follow the window boundary जब सी follow करेंगे आइवन पर पहुच जाएंगे तो देखिए हमारे पास एक polygon बन गया जो कि क्लोजड पॉलिगॉन है आइवन से वी थ्री वी थी से वी फोर वी फोर से आइटू आइटू से आइवन ठीक है अब हम हमारे एक पॉलिगॉन बन गया अब हम स्टाट करेंगे आई 3 में दिख रहाऊगा देखिए में एक डाट बना दे रहा हूं कि यहां देखिए एक मैंने रेड़ पॉइंट ड्रॉ किया दिखा आपको आई थ्री अब यह आई थ्री हमारे न्या स्टार्ट पॉइंट होगा पहले वाले पॉलिगॉन के लिए आई वन स्टार्ट पॉइंट था अब जो दूसरा पॉलिगॉन ड्रा करेंगे उसके लिए वी शिक से आई फोर जाएंगे जैसी आई फोर पॉचेंगे हमने देखा कि आव हम आउ इन तो आउट जा रहा है तो हम यही से क्या करेंगे क्लॉक्वाइज डिरेक्शन में क्लिपिंग विंडो को फालो करेंगे तो हम इसके और बोड जाएंगे तो महारे पास देखिए हमें में क्लुद सेट में पॉलिवान दिखरहा है तो करने के लिए हमें क्या करना होगा सबसे पहले आज इतना हो जाएगा हो जाएगा यही लास्ट अलगोरत में यूनिटू का कॉंसेट बेसिकली मैंने बता दिया क्या है अगया सेशन खतम भी हो जाता है तो आप लोग एक बार खुछते प्रैक्टिस कर लिजेगा समझ में आ जाएगा अगर नहीं समझ में आएगा तो आप अब देखिए यहां पर इस अलगोर्जम में हमें एक जो लिस्ट तयार करनी है उस लिस्ट में हमें दो चीजों को लेना है एक लेना है हमें सब्जेक्ट पॉलिगॉन लेना है ठीक है और हमें लेना है क्लिप पॉलिगॉन इन दो चीजों को हमें कंसीडर करना है तो नोट्स की तरफ चलते हैं थोड़ा नोट्स में देखिए हमने एक टेबल दिख रही है आपको ठीक है सब्सक्राइब करना है अभी जब मैं फिगर में एक्स्प्लेइन कर रहा था जब मैं इस वाले फिगर में आपको सम्झाने कोशिश कर रहा था तो उसके तो मैंने बोला थाना कि हम आइवन आइवन हमारे वालीगॉन केज पर मुफ करते हैं और जैसी एक्जीट पाइंन पर पहुछते हैं हम क्या गरते हैं जहां लगते हैं तो हमारे पाद उसबजेक्ड-पॉलीगोन है सब्यक्त पालीगान में टोटल 6 वर्टेक्स लेखे लेकिन जब इस पॉलिगान को क्लिपिंग विंदों पे रखते हैं तो एडिशनल वर्टेक्स आ रही है निसी सिक्वेंस में इस लिस्ट में इन सारे वर्टेक्स को लिख रहे हैं तो पहले हमने V1 को लिखा, पहले हमने क्या किया, V1 को लिखा, तो देखिए हमने यहां पर V1 प्लेस कर दिया, फिर V2 को लिखा, फिर हमने V2 यहां प्लेस कर दिया, V2 को बाद क्या आ रहा है बेटा, V3 आ रहा है, I1 आ रहा है, I1 आ रहा है, तो हमने क्या किया, I1 को लिख ल इस सब्जेक्ट में हमारे पास पालिगॉन के इंट्रसेक्शन पॉंट्सरे द हुद हैं इसलिए यहां पर V1 आ यहां पर 6 और I1 आ इसलिए आँपोर को अपर च्छोंक आपर 10 अपर 11 इंटा ज्यांदिए इन 11 इन 11 एंट हमारा आइवन जो है आइवन आइटू आइट्री आइफर इंटर्सेक्शन पॉइंट है अब मुझे बताइए इसमें आइवन आइटू आइट्री और इफोर में से कौन-कौन सा पॉइंट हमारे स्टाइट पॉइंट होगा आइटू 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 हमने फांड आउट कर लिया आई वन और आइटी हमारा स्टार्ट पॉइंट इस्टार्ट पॉइंट से स्टार्ट करेंगे आई वन से आइटी की तरफ जाएंगे कि तरफ जाएंगे कि कि तरफ और भी ट्री से विफोर की तरफ फिर विफोर से जैसी हम आएटू पर पहुंचे लेकर से जैसी हम आएटू की तरफ पूचे एक ठाइएटू प्रॉचे क्लिपिंग पॉलिगऊन का क्लिपिंगुलर विंडो ना ऐस एक टेंगुलर विंडो सेक्ट्रप्र। जो डियर सबस्क्कर विंळों में है क्लिपिंगुलर विंडो Fen 지금까지 सब्सक्राइब जितने ही शेके साने अबर्टेकस सबस्क्राइब क्लिपिंग पॉलिगॉन पर है कि उप इसके बीडेगा अब सीवन से स्टार्ट करेंगे सबस्ते हैं करेंगे क्लरीकशन कापको कुछ इस सिक्वेंस में आपको दिखाई देंगे, समयारा है? तो, हमें करना किया है, जैसे हम आइवान से वी-3, वी-3, वी-4, वी-4 से एवान से आइटू पहुचे, जैसे हमें लगा कि इन-2 आउट जा रहे हैं, तो क्या करना होगा है? की तरफ करेंगे कि तरफ सब्जेक पॉलिगान से क्लिप पॉलिगान की तरफ मुभ करेंगे तो आई वनगे आई टू के पार मुव्मेंट किस पर आ अप पर आई वनपasis जाएंगे जैसे हमें मरा अगला स्टाट पॉंट क्या है? गजिर मैं कै डिखिए अगर I start point, I3 है, I3 से start करेंगे, I3 से V6, देखिए, I3 से V6 पे गए, फिर V6 से I4, V6 से I4 पे गए, अब I4 पे जैसी ही पहुचे वेटा, हमको लगा, आप तो हम इन्टो आउट मूव कर रहे हैं, और जैसे ही इन्टो आउट मूव करते हैं, हम पॉलिगॉन एज को छोड़ क करके, क्लिपिंगे इसकी तरफ मूव कर जाते हैं, तो हम सब्जेक्ट पॉलिगॉन के पाथ को छोड़के किदर मूव कर जाएंगे, क्लिप पॉलिगॉन की तरफ, जैसे ही I4 पे थे, देखिए, मैं I4 पे थे, यहां से हम सीधे मूव कर गए हैं, क्लिप पॉलिगॉन के I4 पर आपना प्लीपिंग आफटर क्लिपिंग यहां पर दो आईशूलेटेट पॉलीओं रहे हैं थिए से थीक है तो वाइलर ऐलगॉर्थम के चार्डिंग हमारे आफ्टर क्लिपिंग हमें जो पॉलिगों मिलेगा more than one convex polygon मिलेगा वाइलर अलगॉर्थम के चार्डिंग जब किसी कॉनकेव पॉलिगों को क्लिप करेंगे तो आउट्पट में हमारे पास more than one पॉलिगान होगा, लेकिन जब हम इसमें क्लिपिंग करते थे तो क्लिप करते थे तो आट्पुट में एक ही पॉलिगान मिलता था हम एक कॉन्वेक्स पॉलिगान क्लिप करते थे तो आट्पुट में हमें एक कॉन्वेक्स पॉलिगान मिलता था, लेकिन वाइलर में क्या हो रहा है, हम एक कॉन्वेक्स पॉलिगान क्लिप कर रहे हैं, एक कॉन्वेक्स पॉलिगान क्लिप कर रहे हैं, तो मोर देन वन वायler वाल अलगुर्थम में दोनों कर सकता है करेंगे लेकिन कुछ ही कॉनकेव को किलिप कर पाएंगे ठीक है लेकिन वाइलर में क्या हैं हम किसी भी कॉनकेव को किसी भी कॉनकेव को क्लिप करेंगे सिर्ски-थुष करेंगे कहनआ कारता है सुधर लेंड इस पेसली वचे के लिए कि सब्सक्राइब कर् सकते हैं कुछ कृणी कर सकते हैं सुदर्लेंड जोहें कुछ पडिके व से नहीं कर सकते हैं अशुद्ध जोत तर्ड एर एनिवन मैं कम्प्लीट मानुशेशन को फिर और एक चीज और मैं डेली जो आपको पढ़ाता हूं जूम के थूर ये वीडियो लेक्चर में अपनी यूट्यूब चैनल के अपलोड करता हूं है देखते यूट्यू के विडियो औरB pa आपको की सब्सक्राइब करेंगे लिख रहें हो तो दोड़िए लुग कर פा रहे हैं उनके साइड नेट्वर्क जो सुए जिसके वाद बार बार कट रही हो तो कुछ बीज में कोई पॉइंट कोई टॉपिक स्किप कर गया और समझ में नाया हो तो आप जब वीडियो देखेंगो उसमें कहीं भी का भी कॉटिनुटी ब्रेक नहीं हो रही है बिल्कुल क्लियर व